Hello, welcome to Dark Night Tarot. आज मैं जिस टॉपिक पर रीडिंग कर रही हूँ वो है who is coming, ex और नेक्स्ट। आपकी लाइफ में कौन आ रहा है इस टाइम फ्रेम पे, आपकी ज़िंदगी में कौन आ रहा है। और सॉरी, आज की रीडिंग्स थोड़ी सी लेट भी हो गई और कम भी हो गई। आज एक रीडिंग कम अपलोड होगी क्योंकि बिज़ी थी मैं, ठीक है। Who is coming, ex और नेक्स्ट, लेट्स सी, देखते हैं ये कौन है जो आपकी लाइफ में आ रहा है। ओके, वीडियो को लाइक कर दिया करें, इससे मुझे सपोर्ट मिलती है। मेरी सारी रीडिंग टाइमलेस होती है, जब भी आपके सामने आए आपसे रेजोनेट कर सकती है। मैं किसी भी स्पेसिफिक जेंडर की रीडिंग नहीं करती। अगर आप लड़के हैं तो उसे अपने तरीके से देखें, और अगर आप आ, लड़के हैं तो उसे अपने तरीके से देखें, ठीक है। Who is coming, ex और नेक्स्ट, मेरे व्यूअर की लाइफ में कौन आ रहा है, आपकी तरफ कौन इंटरेस्ट ले रहा है इस टाइम फ्रेम में, कौन इंटरेस्टेड है आपके साथ कनेक्ट होने में, आपके साथ बात करने में, आपके साथ सिचुएशन को आगे ले जाने में, कौन इस वक्त मेरे व्यूअर की लाइफ में आ रहा है। हम्म, क्वीन ऑफ वैंड्स, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी है जो आपकी लाइफ में आपको देख रही है कहीं ना कहीं से। ये पर्सन फीमेल या मेल है, ये पर्सन बहुत ज़्यादा खुद भी एक एक अच्छी पर्सनैलिटी वाला इंसान है, बहुत ज़्यादा मतलब कि इंडिपेंडेंट एनर्जी, ठीक है, एक इंडिपेंडेंट एनर्जी है। लेकिन ये जो भी पर्सन है, ये जो भी मेल है या फीमेल है, डजेंट मैटर, बहुत ज़्यादा सोच समझ कर एक्शन लेने वाला पर्सन है। बहुत ज़्यादा ये पर्सन जो ये भी कैरेक्टर आपकी लाइफ में एंट्री करना चाहता है, ये पर्सन ये बहुत सोच समझ कर अपनी लाइफ में डिसीजन मेकिंग करता है, क्योंकि एक लॉन्ग टर्म डिसीजन मेकिंग होती है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट टर्म प्लान्स नहीं होते, बहुत सोच समझ कर एक्शन लिया जाता है और जो लॉन्ग टर्म के लिए लिया जाता है, जो एक अपनी लाइफ के ऐसे पॉइंट मतलब कि इस तरीके से पर्सन या फीमेल या मेल डिसीजन मेकिंग करता है, जिस ये वो रिश्ते होते हैं जिन इस पर्सन को पता होता है ये लॉन्ग टर्म तक चलाने हैं, ये लॉन्ग टर्म के लिए डिसीजन मेकिंग हो रही है, इसमें आगे भी इस पर्सन को रहना है, ठीक है। बिल्कुल कोई एक्शन ले रहा है आपकी तरफ, कोई आप में इंटरेस्ट भी ले रहा है, कोई बहुत अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी है। ऐसा हो सकता है उस आ, आ, जो भी पर्सन आपकी लाइफ में एंट्री ले रहा है, जो पर्सन आपको लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहा है इस टाइम फ्रेम पे, जो आपकी लाइफ में कनेक्ट करना चाहता है, आपके साथ आना चाहता है, कोई पेट हो सकता है, डॉग या कैट उस पर्सन के पास, ठीक है। हम्म। लेकिन ये ये पर्सन जो है ना एक्सपेक्ट करेगा आप इस पर्सन को लव करें, ठीक है। आपकी लाइफ में अगर ये पर्सन एंट्री करता है, वैसे तो मुझे बहुत ऐसा लग रहा है बहुत नॉर्मल इंसान नहीं है, बहुत फन फ्लर्ट करने वाला या बहुत एक फ्लर्टिंग बेस ये पर्सन नहीं है। ये फ्लर्ट करने को और ये एक रिलेशनशिप में चीज़ों को एक नेगेटिव तरीके से ट्रीट करने को ये पर्सन राइट नहीं समझता, ठीक है। ये जो भी आपकी लाइफ में पर्सन अट्रैक्ट हो रहा है, ये लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप में यकीन रखता है और एक ट्रू इमोशंस, इस पर्सन को अपनी लाइफ में ट्रू इमोशंस चाहिए, ठीक है। ट्रू फीलिंग्स को ये पर्सन जेन्युइन, एक खुद जेन्युइन पर्सन है, ये जेन्युइन पर्सन सामने से भी वो जेन्युइन लव, वो फीलिंग्स, वो सब कुछ फील करना चाहता है, ठीक है। हम्म आप भी कहीं ना कहीं इस पर्सन में इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। आप भी कहीं ना कहीं इस पर्सन में इंटरेस्टेड हैं, आप भी कहीं ना कहीं बिल्कुल यहाँ पे, क्योंकि कपल है यहाँ पर, ये पर्सन आपको देख रहा है और आप इसको देख रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है आप इस पर्सन के एक्शन का वेट कर रहे हैं, ठीक है। आपने कभी इस पर्सन को कुछ कप ऑफ लव दिया था, ओवरफ्लो हो रहा था आपका लव, आपने बहुत से इमोशंस दिए थे, आपने कुछ ऑफर किया था इसको, आप इसके एक्शन का वेट कर रहे हैं, आप इसके एक हर्मिट मूड से बाहर आने का वेट कर रहे हैं, ये वो पर्सन हो सकता है। आपने कभी इस पर्सन को पास्ट में कुछ ऑफर किया था, ठीक है, आपने कुछ इस पर्सन को स्टेबल दिया था, आपने इंटरेस्ट शो करा हुआ है, मतलब कि पर्सन जानता है आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, लेकिन ये पर्सन जो भी है आपके पास से भी हो सकता है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है आपने पास्ट में यहाँ पर इस पर्सन को अनकंडीशनल लव ऑफर करा है। ये जो भी पर्सन है अपनी लाइफ में बहुत सोच समझ कर डिसीजन मेकिंग करता है, या तो इस पर्सन और कम, आपकी कभी भी कमिटमेंट हुई नहीं, आप लोगों ने रिलेशनशिप का इस पर्सन ने आपको कभी टैग ही नहीं लगाया, ठीक है। वो पर्सन हो सकता है आप लोग फ्रेंडशिप में ही रहे, लेकिन आप इस पर्सन को क्रश करते रहे, आप इस पर्सन के साथ आगे बढ़ना चाहते थे, लेकिन इस पर्सन ने जो है ना कभी भी आ, ऐसा हो सकता है आपको एक्सेप्ट नहीं करा या आपके बारे में सोचता ही रहा, कभी आपके बारे में आपको लेकर आ, मतलब कि बहुत सीरियस नोट पे कोई डिसीजन मेकिंग या एक्शन नहीं लिया, ठीक है, वो पर्सन हो सकता है। हम्म टू ऑफ कप्स, आप इस पर्सन को जानते हैं और आप इस पर्सन से लव करते हैं, ठीक है। आप इस पर्सन से एक बैलेंस इक्वल रिलेशनशिप चाहते हैं, ये वो पर्सन हो सकता है इक्वली आप बैलेंस चाहते हैं, बिल्कुल। यहाँ पर आप चाहते हैं ये पर्सन आपको जस्टिस दे, ठीक है। आप किसी किसी इंसान का वेट कर रहे हैं, वो इंसान बहुत एक्शन लेने में वे आपको इंतजार बहुत टाइम से करा रहा है, आप बहुत टाइम से किसी सिचुएशन में अपने आप को स्टक करके बैठे हुए हैं, बिल्कुल यहाँ पे हैंगमैन की एनर्जी, ये सिचुएशन आपकी बहुत अरसा दराज से स्टक है, इस कनेक्शन में बहुत आपको इस पर्सन की तरफ से वो बैलेंस, वो सपोर्ट, वो लव नहीं मिला, जो सोलमेट काइंड लव आपने फील करा वो आपको इन रिटर्न दिया नहीं गया, तो आप जस्टिस चाहते हैं, ठीक है। हम्म, आप इस पर्सन से एक जस्टिस और एक बैलेंस ऑफर चाहते हैं, आप इस पर्सन से कमिटमेंट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं ये पर्सन अपने, ये पर्सन जो है ना अपने इस, ये इस फेज से बाहर आए, एक आ, मतलब कि ये एक्शन ना लेना, डिस्कनेक्ट रहना, बात ना करना, और मतलब कि आप चाहते हैं ये पर्सन जो है ना अपनी इस खामोशी से बाहर निकले, ये ये जो एक हर्मिट जोन है ना, ये पर्सन जो बहुत सोचता रहता है, ये पर्सन एक नेगेटिव पर्सनैलिटी नहीं है, ठीक है, ये नेगेटिव इंसान नहीं है। ये अपनी लाइफ में मैं आपको बता दूं, ये बहुत ज़्यादा ऐसा हो सकता है अपनी केयर करता है, अपने पर बहुत ज़्यादा ध्यान देता है, लेकिन एक नेगेटिव पर्सन बोलें तो ये नेगेटिव इंसान नहीं है। जिससे भी आप डील कर रहे हैं, चाहे चार साल से कर रहे हैं, चाहे छः साल से कर रहे हैं, चाहे दो साल से कर रहे हैं, चाहे एक साल से कर रहे हैं, लेकिन ये पर्सन नेगेटिव नहीं है। आ, इस पर्सन ने इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट जब ही करना है जब ये आपको लॉन्ग टर्म के लिए देखेगा, जब ये आपके साथ लॉन्ग टर्म प्लान करेगा, क्योंकि जानता है आप बहुत ज़्यादा एक जेन्युइन पर्सन है, आप यहाँ पर एक लॉयल, एक ऑनेस्ट इंसान है, ये आपके साथ नेगेटिविटी नहीं कर सकता, ये आपके साथ सिचुएशन को पॉजिटिव लेकर चलना चाहता है, ठीक है। इसको पता है आप एक, आपने बहुत ज़्यादा, आप एक बैलेंस पर्सनैलिटी, आप एक फैमिली ओरिएंटेड पर्सन है। इसने आपको कभी भी कोई कमिटमेंट नहीं दिया, इसने कभी भी रिलेशनशिप का टैग नहीं लगाया आप दोनों की कम्युनिकेशन को, या तो इसने कभी भी आपकी तरफ एक बैलेंस एक्शन नहीं लिया, अपनी कभी फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करी या फीलिंग्स को कभी आपके सामने रखा नहीं। और आप कहीं ना कहीं इंट्यूटिवली कनेक्टेड हैं, या आप बहुत ज़्यादा टेलीपैथिकली इस पर्सन से कनेक्ट होते हैं या किसी म्यूजिक के थ्रू कनेक्ट होते हैं, लेकिन आपको ऐसा लगता है ये पर्सन आप में इंटरेस्टेड है और आपके साथ ये फर्दर आगे चलना चाहता है, ये एक्शन लेगा। जैसे आपकी एक, आपकी इंट्यूशन कहती है इस रिलेशनशिप में पोटेंशियल है, यहाँ डिवाइन ने आपका कुछ ना कुछ आ, मतलब कि इस रिलेशनशिप से कनेक्ट होने का कोई ना कोई पर्पस है आपकी लाइफ में, ठीक है। ये वो कनेक्शन है, ये उन लोगों के साथ रेजोनेट होगी। मुझे नहीं लग रहा आप लोगों के बीच कभी भी रिलेशनशिप बना, ये वो लोग होंगे जिनके साथ आप लोग कभी रिलेशनशिप में आए ही नहीं, ठीक है। इस पर्सन ने कभी कभी भी अपनी फीलिंग्स को या इस रिलेशनशिप को एक्सेप्ट ही नहीं करा, या सिर्फ आप क्रश करते हैं और ये पर्सन जानता है आप इस पर्सन को पसंद करते हैं, आप इस पर्सन के साथ लॉन्ग टर्म सोचते हैं, ठीक है, लेकिन आप जस्टिस चाहते हैं, एक बैलेंस चाहते हैं। हायरोफेंट बहुत ज़्यादा विजडम ओरिएंटेड है। आप ये मत सोचें कि आपकी किसी भी एक्ट पर नज़र नहीं रखता, ठीक है, या समझता नहीं है। बहुत ज़्यादा विजडम है इसके अंदर, बहुत किसी ऑर्थोडॉक्स फैमिली से बिलोंग कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर ये किसी बहुत ज़्यादा जैसे एक ट्रेडिशनल वेडिंग, ट्रेडिशनल इस पर्सन की जो फैमिली है बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल हो सकती है, ये ट्रेडिशनल वेडिंग करने वाला पर्सन है, एक ट्रेडिशनल ट्रेडिशंस को साथ अपनी लाइफ में लेकर चलने वाला पर्सन है, बाय द बुक। इस पर्सन के लिए रिलीजियस कास्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए अपनी फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए ऐसा इंसान बहुत इंपॉर्टेंट है जो फ्यूचर में इसके साथ मतलब कि एक इसके इसके साथ एक आ, मतलब कि कॉम्बिनेशन अच्छा रहा है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा सोचता है अपने पार्टनर को लेकर, बहुत ज़्यादा इस पर्सन की ऐसा हो सकता है बहुत ज़्यादा हाई डिमांड है अपने पर्सन को लेकर इस पर्सन की, ठीक है। ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, लेकिन इस पर्सन को बहुत ज़्यादा विजडम ओरिएंटेड पर्सन चाहिए क्योंकि इसके पास बहुत सा विजडम है। ये सामने वाले को भी जो जिसमें बहुत जितना पेशेंस और विजडम होगा इसको ऐसे लोग अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि एक आ, ये किसी एक मतलब के पीछे से किसी रॉयल फैमिली से बिलोंग करता है या किसी ख़ानदानी फैमिली से बिलोंग करता है, इसको इसको अपनी सोसाइटी फैमिली क्या सोचेगी, फैमिली को लेकर चलना सब कुछ, ठीक है। खाली इसकी अपनी बात नहीं है, मैरिज करने पे आएगा तो हर चीज़ कॉन्टेम्पलेट करेगा, हर चीज़ बैलेंस पे लाना चाहेगा कि इसमें ये भी हो, वो भी हो, वो भी हो, ये भी हो।
कुछ एंड हुआ है आप दोनों के बीच, कम्युनिकेशन बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, आप लोग की कम्युनिकेशन नहीं हो रही, आप लोग इस वक्त कम्युनिकेशन में नहीं है, ठीक है, कम्युनिकेट नहीं कर रहे, एक एंडिंग हुई है आप दोनों के बीच, बिल्कुल कम्युनिकेशन नहीं है इस टाइम फ्रेम पे। हम्म, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसा लग रहा है आपको इस पर्सन ने बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करा है, माइंड गेम्स खेले, इस वजह से सिचुएशन ख़त्म हुई है। इस पर्सन को भी ऐसा लग रहा है इसने आपको आपको सही से ट्रीट नहीं करा तभी ये सिचुएशन एंड हुई है, ठीक है। आप लोग के बीच कुछ एंड हो चुका है, डिस्टेंस है आप दोनों के बीच, आप दोनों एक डिस्टेंस पे आ चुके हैं, एक डिस्टेंस क्रिएट हो चुका है। हम्म ये खुद को स्टक समझ रहा है ये पर्सन, ठीक है। यहाँ पर ये पर्सन अपने आप को स्टक समझ रहा है। इस एंडिंग के बाद ये पर्सन सब चीज़ें सोच तो रहा है, डिस्टेंस बन चुका है आप दोनों के बीच, खुद को मेंटली स्टक करा हुआ है, मेंटली सिचुएशन में इस पर्सन ने अपने आप को डाला हुआ है। हमेशा आप एक्शन लेते रहे इस पर्सन की तरफ, इस इन, इस कनेक्शन को बैलेंस करने के लिए आपने बहुत कोशिश करी है, ठीक है। पास्ट में आप बहुत रैशनल रहे और ये पर्सन उतना ही साइलेंट और इतना ही पीसफुल रहा है, ठीक है। मतलब कि आप रश करते थे इस रिलेशनशिप की तरफ, इस पर्सन की तरफ, आपको लगता था आप लूज कर देंगे, ठीक है, इस पर्सन को खो देंगे, आपको फेयर रहा है स्टार्टिंग से ही। आप किसी ना किसी तरीके से इस पर्सन को चाहते थे ये पर्सन आपकी लाइफ में बना रहे, आपके साथ इस पर्सन की मैरिज या कमिटमेंट आप लॉन्ग टर्म, क्योंकि आपको लगता है डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन है, एफर्ट करनी चाहिए, एफर्ट करने से मिलेगा। आप अपनी मेहनत पे यकीन कर रहे थे, लेकिन आपको मेहनत करने से इस रिश्ते में कुछ भी नहीं मिला, ठीक है। हम्म आप कंफ्यूज हैं, आप इसलिए एक्शन नहीं ले रहे, आपने बहुत एक्शंस लिए हैं, ठीक है, क्योंकि आपको कभी कोई क्लैरिटी नहीं दी है इस पर्सन ने, या आपके लिए क्या सोचता है, इसकी फीलिंग्स में क्या है, या आपको किस नज़र से देखता है, कभी कुछ एक्सप्लेनेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है। मतलब कि एक टोटली डेड एंड मिलता होगा या तो ना मिलता होगा डायरेक्टली, लेकिन आपको इंट्यूटिवली रखता होगा ये पर्सन आपका एक मतलब कि एक फ्यूचर काउंटर पार्ट है, ये फ्यूचर स्पाउस है आपका, लेकिन ये एक्सेप्ट नहीं करता, इसने एक्सेप्ट नहीं करा है आपके साथ। आपको बहुत ज़्यादा बिट्रियल फेस कर, आपने बिट्रियल आपको फील हुआ है, जैसे इसने बिट्रे करा है आपको, इसने आपको चीट करा है इसने आपको, ठीक है। मतलब कि बात बात कर लो कर लो, फ्रेंड बनना है बन जाओ, लेकिन इसके इससे ज़्यादा मत सोचो, फ्यूचर मत सोचो, यहाँ पे फ्यूचर नहीं बन सकता। इस पर्सन ने आपको इस तरीके से आंसर्स किए हैं शायद, ठीक है। हम्म। आप आप कंफ्यूज रहे हैं, बहुत टाइम तक कंफ्यूज रहे हैं। इस पर्सन ने क्यों आपको इतना कंफ्यूज रखा, ये क्यों अपनी लाइफ में इतना बिजी रहा, आप इसकी तरफ एक्शंस लेते रहे, लेकिन इस पर्सन ने ऐसा क्यों किया? आप बहुत लंबे अरसे तक कंफ्यूज रहे, बहुत लंबे टाइम तक आप स्टक रहे हैं, अपने इमोशंस आपने इस पर्सन में इन्वेस्ट करे, जो क्योंकि आप इधर इस पर्सन के साथ फैमिली बनाना चाहते थे, टेन ऑफ पेंटिकल, लेकिन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस रही। सिर्फ इस चीज़ का ड्रीम आपको लगता है आप वन साइडेड होकर ही देख रहे थे, और डेस्टिनी पे और ये सब कुछ आपने डेस्टिनी की वजह से आपको ऐसा लगता था इंट्यूटिवली गाइडेंस थी आपके पास इस रिलेशनशिप के लिए, ठीक है, इंट्यूटिवली गाइडेड थे, सामने होता हुआ कुछ नहीं दिखता था, लेकिन आपको इंट्यूशन आपकी कहती थी इधर फ्यूचर है, ठीक है, इस कनेक्शन में फ्यूचर है, ये कनेक्शन एक फ्यूचर को रिप्रेजेंट कर रहा है, लेकिन आप इस चीज़ को कभी भी समझ ही नहीं पाए। अगर फ्यूचर है तो वो कहाँ है, ये पर्सन एक्सेप्ट क्यों नहीं करता। लेट्स सी, देखते हैं यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं।
बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस रही हैं। मुझे ऐसा लग रहा है खाली क्रश रहा है आपका, क्रश रहा है आपको सामने से जो आपने एफर्ट करी इस रिलेशनशिप के लिए, जो सब कुछ किया आपको उसका रिटर्न नहीं मिला, सिर्फ क्रश रहा है, वन साइडेड कनेक्शन रहा है, वन साइडेड आप निभाते आए, वन साइडेड इस रिलेशनशिप को आप पूरा करते हैं, बस वन साइडेड कनेक्शन रहा है। क्लैरिफाई क्वीन ऑफ वैंड्स, यहाँ पे क्वीन ऑफ वैंड्स की क्यों एनर्जी है? Clarify queen of wands, ace of pentacle. ये पर्सन लॉन्ग टर्म पर्सन है, स्टेबल पर्सन है, बहुत बैलेंस पर्सन है, ठीक है। ये इसने कभी भी इस रिलेशनशिप को कोई लेबल या टैग इसलिए नहीं दिया, ये प्ले बॉय या प्ले गर्ल नहीं है, ये टैग देकर कभी भी बात नहीं करता किसी भी रिश्ते को। ये आज कहीं बात कर रहा है तो आज कहीं बात कर रहा है, मतलब कि फन फ्लर्ट करना और थोड़ा सा लाइट हार्टेड रखना, कम्युनिकेशन करना, बातचीत करना और मूव, मतलब कि स्टेबल ग्राउंडेड पर्सन है। ये डिसीजन उधर लेगा, डिसाइड उधर करेगा जहाँ इसको मैरिज और कमिटमेंट करनी होगी। क्लैरिफाई फोर ऑफ सोर्ड्स, क्या सोचता है ये पर्सन? कोल्ड रहता है बहुत ज़्यादा, किसी को पता नहीं चलने देता ये पर्सन क्या सोचता है। ग्राउंडेड पर्सन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्टेबल पर्सन है, बहुत ज़्यादा कोल्ड रहता है, डिटैच रहता है, आ, मतलब कि क्या चाह रहा है, क्या सोच रहा है, किसी को भनक भी नहीं होती इस चीज़ की, ठीक है। क्लैरिफाई चैरियट, यहाँ पे चैरियट की एनर्जी क्यों है? वेट, दोबारा शफल करना पड़ेगा, एक साथ बहुत ज़्यादा काटा है। क्लैरिफाई चैरियट, यहाँ पे चैरियट क्यों आया है? बहुत ज़्यादा कोल्ड अटैच एनर्जी, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है इसके बात करने के बिहेवियर में भी बहुत ज़्यादा रूड काइंड एनर्जी है, ठीक है। ये क्योंकि नहीं, ये रिलेशनशिप इतने आसानी से नहीं बनाता जो भी पर्सन आप जिससे भी डील कर रहे हैं। फाइव ऑफ कप्स, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहता है, इसको किसके साथ कनेक्ट करना चाहिए, कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए अपनी लव लाइफ को लेकर, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहता है क्योंकि इसको किसके साथ मैरिज करनी है आज तक इसको ऐसा पर्सन समझ ही नहीं आया, ठीक है, किसके साथ इसको आगे बढ़ना चाहिए। अपनी कन्फ्यूजन्स बहुत है इसके माइंड में, तभी इतना साइलेंट रहता है, बिल्कुल back and forth back and forth चलता रहता है। कभी भी इसने आपको कोई सही आपने इसने आपको कभी भी कोई राइट मतलब कि कोई भी सॉलिड रीजन नहीं दिया अब तक आपकी आपका ऑफर एक्सेप्ट ना करने का, या तो आपको आपको अपनी लाइफ में ये क्यों रखना नहीं चाहता, इस चीज़ का कोई सॉलिड रीजन नहीं है इसके पास। कन्फ्यूजन ही बहुत है इसकी लाइफ में। क्लैरिफाई एस ऑफ कप्स, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल रहे इस पर्सन के लिए, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल रहे, डीप डाउन बहुत ज़्यादा केयरिंग, मदरली, नर्चरिंग एनर्जी रही है, आपने बहुत ज़्यादा केयर करा इमोशनली, आपने आपकी सपोर्ट रही है, लेकिन आप स्टार्टिंग से मैंने कहा ना आपके अंदर फेयर रहा है इसको खो देने का, ठीक है। आपके अंदर इतने इमोशंस थे, इतने इमोशन थे, को डिपेंडेंसी थी, आपको हमेशा डर रहा है कि आप इसको खो देंगे, आप इसको लूज कर देंगे, ठीक है, ये चला जाएगा आपकी लाइफ से।
हम्म। इग्नोर, बहुत ज़्यादा इग्नोरेंस भी देखी है आपने इस पर्सन की तरफ से। आप भी दोनों एक इक्वल बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी हैं, जितने वो एक, जितना वो अट्रैक्टिव है तो आप भी कुछ कम नहीं है, लेकिन फिर भी इसने आपको गोस्ट करा है, आपके, आपके लव को इग्नोर करा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा गोस्टिंग, इग्नोरिंग, मतलब एनर्जी इसकी ऐसी रही है, गोस्ट करना, इग्नोर करना, अप्रिशिएट ना करना आपके एफर्ट्स को, या आपको अंडरस्टैंड ना करना, आप बात करने जाएं ब्लॉक कर देना, मतलब कि आपसे चीज़ें हाइड करना अपनी लाइफ की, अपनी, अपनी लाइफ की चीज़ों को छुपाना, आपने ये सब कुछ बहुत देखा। इसने, इसने, इसने आपसे दूरी बना के रखी है, ठीक है, एक डिस्टेंस बना के रखा है। क्लैरिफाई टू ऑफ कप्स, और आप यहाँ पर टू ऑफ कप्स चाहते थे इस पर्सन से, बैलेंस रिलेशनशिप चाहते रहे हैं, ठीक है। क्लैरिफाई टू ऑफ कप्स, यहाँ पर टू ऑफ कप्स की एनर्जी क्यों है? आप चाहते थे आप दोनों एक साथ हैं और इस सिचुएशन आगे बढ़े, आप दोनों मतलब कि एक फ्यूचर प्लान करें इस रिश्ते में, ठीक है। आप दोनों एक साथ आएँ और इस रिश्ते में फ्यूचर प्लान करें। बहुत ज़्यादा बैक स्टेपिंग देखी है आपने, बहुत ज़्यादा मतलब कि पेन देखा आपने, बार बार आपने ये फील करा इसने आपकी वैल्यू नहीं करी, आपके एफर्ट को समझा नहीं, इसने आपकी जो आप कर रहे थे इस रिश्ते में इसने उस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं करा, ठीक है। आपने बहुत ज़्यादा पेन फील करा है इस रिश्ते में, ठीक है। अपने, अपने हर एक्ट के बाद आपको जैसे एक पेन मिला है, आपने करा पॉजिटिव लेकिन आपको मिला नेगेटिव। क्लैरिफाई जस्टिस, ये वो पर्सन है भाई जिसके ऊपर आप क्रश करते आए, जिससे आपको कभी कोई रिलेशनशिप नहीं मिला, कभी कोई कमिटमेंट नहीं मिली, मतलब कि रिलेशनशिप भी नहीं मिला कि हाँ ये हम दोनों रिश्ते में हैं। क्लैरिफाई जस्टिस, हम्म, आप जस्टिस चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं, एक न्यू स्टार्ट चाहते हैं, ठीक है। आप रिस्क टेकिंग करना चाहते हैं, आप अपनी लाइफ में हीलिंग पे हैं इस वक्त, ठीक है। आप डिवाइन से एक न्यू बिगनिंग, अपनी लाइफ में एक न्यू बिगनिंग मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आप अपनी ज़िंदगी में अपनी न्यू बिगनिंग होने का वेट कर रहे हैं। आपने बहुत मेहनत करी इस रिश्ते में, आपको कुछ नहीं मिला, आप इस सिचुएशन से, इस थॉट से आगे बढ़ रहे हैं कि आपको इस रिश्ते को चाहिए, ठीक है। क्लैरिफाई एस ऑफ पेंटिकल, आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू स्टार्ट अपनी लाइफ में, ठीक है। पीछे की चीज़ें पीछे छोड़ना चाहते हैं। क्लैरिफाई एस ऑफ पेंटिकल, हम्म, आप कोई ऑफर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अगर डिवाइन ने यहाँ पर कुछ देना हुआ तो डिवाइन दे देंगे, आपको ऐसा लगता है अगर तकदीर में, अगर नसीब में हुआ तो हो जाएगा, वरना आप जस्टिस, आप डिवाइन के ऊपर एक डिवाइन से जस्टिस चाहते हैं और अपनी ज़िंदगी में आप रिस्क टेकिंग कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। आपने बहुत टाइम दे दिया, बहुत अरसा दे दिया, बहुत आपने पेन देख लिया। क्लैरिफाई हायरोफेंट, यहाँ पे हायरोफेंट क्यों आया है आपके पर्सन की तरफ? क्लैरिफाई हायरोफेंट, हम्म, आपके पर्सन किसी तरीके की क्लैरिटी चाहते थे, ठीक है। आपके पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा विजडम है, आपके पार्टनर को कोई क्लैरिटी नहीं मिल पा रही थी, ठीक है, आपकी तरफ एक्ट करने की, आपकी तरफ या तो अटेंशन देने की, ठीक है। ये पर्सन आपको आपके इमोशंस को छोड़कर आपकी लाइफ से वॉक अवे करके गया था। क्लैरिफाई टेन ऑफ सोर्ड्स, आपके पर्सन के विजडम की वजह से कुछ आपके पार्टनर को क्लैरिटी मिल रही है इस टाइम फ्रेम पे। ये पर्सन किसी सिनेरियो को लेकर क्लियर हो रहा है, अपने थॉट्स को लेकर या अपनी फैमिली को लेकर, मतलब कि विजडम बहुत ज़्यादा इस पर्सन को सपोर्ट कर रहा है इस रिलेशनशिप में किसी क्लैरिटी के लिए, ठीक है। क्लैरिफाई टेन ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पे टेन ऑफ सोर्ड्स की क्यों एनर्जी है?
जजमेंट। इस एंडिंग के बाद एक सेकंड चांस चाहता है आपके पर्सन, ठीक है, आपकी तरफ। बहुत टॉक्सिक रहा आप लोगों का कनेक्शन पास्ट में, बहुत टॉक्सिसिटी हो चुकी थी क्योंकि कन्फ्यूजन इतनी थी, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी थी। ये पर्सन इस एंडिंग के बाद अवेकन हुआ है इस रिश्ते में, ठीक है। आपके पार्टनर की अवेकनिंग हुई है कोई एंडिंग के बाद, कोई आपने शायद हार मान ली, आपने इस पर्सन को अप्रोच करना छोड़ दिया, या आप लोग के बीच एक क्लोजर हो चुका है, आपने कंप्लीटली इस रिलेशनशिप की एंडिंग को एक्सेप्ट कर लिया। क्लैरिफाई फाइव ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स की क्यों एनर्जी है? हम्म, इसने बहुत ज़्यादा माइंड गेम्स खेले, बहुत सी चीज़ें होल्ड बैक करी हैं, आपको हमेशा ट्रुथ नहीं बताया इसने, लाइंग, चीटिंग, बिट्रियल इसने किया है, ठीक है। इसने बहुत ज़्यादा माइंड गेम्स खेले हैं, होल्ड बैक करके रखी है बहुत सी चीज़ें आपसे, आपको हर बात नहीं बताई, क्यों कन्फ्यूजन है, क्यों ये आपके लिए क्लियर नहीं है, बहुत सी चीज़ें इसने होल्ड करके रखी हैं और अभी भी होल्ड करा हुआ है। इसको पता है इसने आपको बैक स्टेपिंग, चीटिंग, लाइंग क्यों की थी, इस, इसने होल्ड करे हुए रीज़न ये, ठीक है। यहाँ पे इसने आपको मतलब कि इसने आपको एक बैड तरीके से ट्रीट करा है, जितना आपने प्यार करा उतना उतना इसने मिसबिहेव करा। Clarify three of three of wands, ये पर्सन क्या सोच रहा है? क्लैरिफाई थ्री ऑफ वैंड्स। फेयरफुल हो रहा है आगे को लेकर, पता नहीं क्या जिस चीज़ का वेट कर रहा है, एक फेयर है, इसको नहीं पता, इसके इसके दिल में जैसे एक किस्म का डर बैठ चुका है। अब इसको लगता है कि शायद लेट्स सी ये डर किस हवाले से है, किस चीज़ का अननोन फेयर है इस पर्सन को। क्लैरिटी मिल चुकी है इस पर्सन को, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली क्लैरिटी मिल चुकी है आपके पार्टनर को। आपके पर्सन को आपका आपका डर है कि शायद अब आप अब आप एक्शन, ये पर्सन आपकी तरफ एक्शन मूव करना चाह रहा है, एक्शन लेना चाह रहा है, आपके पार्टनर को कुछ क्लियर क्लियर कट आपके लिए पता चला, लेकिन इस पर्सन को नहीं पता कि आप इस पर्सन को एक्सेप्ट करेंगे, वो लव करेंगे या नहीं करेंगे। ये आपका वेट भी कर रहा है, वेटिंग एनर्जी भी नजर आ रही है, थोड़ा सा मून की एनर्जी डायलेमा में है, मूड स्विंग्स हो रहे हैं इस पर्सन को। ये मून साइकिल्स इस पर्सन के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्टेड रहती हैं, इफेक्ट करती हैं। क्लैरिफाई एट ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पे एट ऑफ सोर्ड्स की क्यों एनर्जी है, क्यों खुद को स्टक समझ रहा है? ये वेट कर रहा है एक्शन लेने की बजाय, साइलेंट है बिल्कुल, अपने आप को मेंटली बहुत ज़्यादा ब्लॉक समझ रहा है इस टाइम फ्रेम पे, क्योंकि ये आपको छोड़कर गया था, इमोशनली इसने डिस्टेंस बनाया था अपने ईगोस्टिक नेचर की वजह से, या अपने अब एक्स वाई जी पता नहीं जो जो रीज़न थे, इसने बहुत से रीज़न, बहुत से बिट्रेयल, बहुत सी चीटिंग, बहुत से जो इसने आपसे झूठ बोले, अभी तक होल्ड बैक करा हुआ है। आपके सामने कुछ खास क्लैरिटी नहीं है। आप हाँ हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, मे बी मे बी में, मतलब कि आपको इस पर्सन की तरफ से कोई इतनी क्लियर कट कन्वर्सेशन कभी मिली ही नहीं है, ठीक है। ये वो पर्सन है, इसमें ईगो ही इतना था, इसको इतना ही मतलब कि पता था कि आप बहुत ज़्यादा लव करते हैं, आप बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहना चाहते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा ईगोस्टिक पर्सन रहा है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव आपको लेकर हमेशा कंफ्यूज रहा है, साइलेंट हुआ हुआ है, क्योंकि मेंटली ये पर्सन बैलेंस नहीं है, मेंटली खुद को फ्री फील नहीं कर रहा, मेंटली ब्लॉकेजेस में स्टक है, साइलेंट हुआ हुआ है, कहीं ना कहीं हाई प्रीस्टेस की एनर्जी, डिवाइन की हेल्प लेने की कोशिश कर रहा है, क्या करे। आप लोग के बीच एक डिस्टेंस है, डिस्टेंस आ चुका है इस सिचुएशन के बाद। क्लैरिफाई नाइट ऑफ सोर्ड्स, हम्म, आपने अपना लव इस पर्सन को दिखाना या बताना बंद कर दिया है, आपने एक्शन लेना बंद कर लिया, खुद को होल्ड कर दिया, ये आपकी एनर्जी है। अब आप बात नहीं करते, पहले आप रैशनल तरीके से एक्शन ले लिया करते थे, अब आप सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, ठीक है, अपने आप को हील कर रहे हैं, आपकी हीलिंग का टाइम चल रहा है। हाँ, मिस करते हैं, लेकिन हीलिंग एनर्जी है आपके अंदर। आप स्लोली बट श्योरली इस, इस कनेक्शन से बाहर जा रहे हैं, इस, आप इस सिचुएशन में बहुत टाइम तक स्टक रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आप इस रिश्ते का सोचते हैं, ऐसा नहीं सोचते, ऐसा नहीं है, आपने खुद को होल्ड कर लिया, अपनी हीलिंग पे ध्यान दे रहे हैं, आप इस कनेक्शन से स्लोली बट श्योरली बाहर निकल रहे हैं, ठीक है। आप इस कनेक्शन से खुद को फ्री करना चाहते हैं। क्लैरिफाई, uh, uh, सेवन ऑफ कप्स, आपने अपने एक्शंस को होल्ड कर लिया, अपनी फीलिंग्स को होल्ड कर लिया, अपने पैशन को होल्ड कर लिया, अपने आप को आपने रोक लिया इस रिश्ते की तरफ से, क्योंकि आपको ऐसा लगता है आप कब तक करेंगे, ठीक है। आपकी लाइफ में ऑप्शंस हैं, ठीक है, आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं, आपकी लाइफ में बहुत कुछ है करने के लिए। क्लैरिफाई, uh, सेवन ऑफ कप्स, आप, आपको लगता है पर्सन, आप कंफ्यूज हैं, आपको लगता है पर्सन बहुत ज़्यादा माइंड गेम्स खेलता है, आप किसी ड्रामे में इंटरेस्टेड नहीं है, आप किसी फ्रस्ट्रेशन में नहीं फंसना चाहते, आपने बहुत मुश्किल से खुद को हीलिंग की तरफ लेकर गए हैं। आप एक फर्स्ट, एक, मतलब कि आपको फ्रस्ट्रेशन होती है, इतनी कंफ्यूजन है कि आप फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं और आप इस फ्रस्ट्रेशन में नहीं जाना चाहते। आप खुद को पीसफुल, आप अपने दिमाग, आपके पास इतना दिमाग नहीं बचा कि इस सिचुएशन को बा-, आप बार बार सॉल्व करते रहें, ठीक है। पजल, पजल हुई हुई सिचुएशन को बार बार सॉल्व करते रहें। क्लैरिफाई सिक्स ऑफ पेंटिकल, आप कहाँ बैलेंस कर रहे हैं? इस पर्सन ने आपको इम्बैलेंस करके रखा, कंफ्यूज करके रखा, ठीक है। आपको ये बात समझ में नहीं आ रही आप क्या करें, ठीक है। आप किसी दो पर्सन के बारे में सोच रहे हैं इस टाइम फ्रेम पे, एक ये पर्सन हो सकता है, कोई और पर्सन हो सकता है आपकी लाइफ में। आप मतलब कि जैसे कर्मा रिपीट हो रहा है, ठीक है। आपके पार्टनर वेट कर रहे हैं आपके टेक्स्ट का, आपके मैसेज का, क्योंकि खुद को ब्लॉक समझ रहे हैं आपकी तरफ पास्ट बिहेवियर या पास्ट पैटर्न की वजह से आपकी तरफ आ नहीं पा रहे, या खुद वो इस रिश्ते को ख़त्म करके गए थे अपनी मर्जी से, और आपका ध्यान इस पर्सन पे नहीं है। जैसे पास्ट में इस पर्सन का ध्यान आप पे नहीं था, अपनी लाइफ की हर एरिया पे था आपका। यहाँ पे आपके पास टू चॉइसेस मुझे नजर आ रही है, ठीक है। इस पर्सन के अलावा कोई और चॉइसेस आपकी लाइफ में है। इस वक्त ये पर्सन क्या फील कर रहा है मेरे व्यूवर्स को लेकर? आप लोग के बीच कोई एंडिंग आ चुकी है, आपके पार्टनर को कोई क्लैरिटी मिली है, जैसे इस विजडम, आपके पर्सन को विजडम की वजह से कोई क्लियर कट आपके पार्टनर को आंसर्स मिले हैं। आपके पर्सन सेकंड चांस चाह रहे हैं। आपके पर्सन की फीलिंग्स राइट नाउ, जिस भी पर्सन के लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं उस पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए राइट नाउ बहुत ज़्यादा चूजी है, होल्ड बैक करके रखता है, हर किसी को अपने अंदर की कोई बात नहीं बताता, खुद को रिजेक्ट करके रखता है, बहुत ज़्यादा, अ, मतलब कि ईगोस्टिक पर्सन है, खुद को हो-, मतलब कि बहुत कुछ होल्ड करा हुआ है, इसके अंदर क्या चल रहा है इसकी लाइफ में कोई भी नहीं जान पा रहा, ठीक है। बहुत ज़्यादा होल्ड करा हुआ है, खुद को, खुद को एक्सप्लेन नहीं करना चाहता, खुद के अंदर की बातें किसी से डिस्कस नहीं करता, खामोश हुआ हुआ है, होल्ड करके अपने अंदर ही चीज़ें बैठा हुआ है। आपके पर्सन की फीलिंग्स राइट नाउ, आपके पार्टनर अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ये पर्सन कोई टावर मैनिफेस्ट कर रहा है अपनी लाइफ में, ठीक है। ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी लेकर आना चाहता है, मेंटल स्टेबिलिटी चाहिए इस पर्सन को, सुकून चाहिए, बदसकून है, इसने अपने अंदर चीज़ें रख रख के ख़ुद को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, जैसे बस्ट होने वाला है, जैसे बहुत स्ट्रेस हो रहा है इस पर्सन को जो उसके अंदर चल रहा है। इस पर्सन को अपने लाइफ में स्टेबिलिटी चाहिए, इसके पास मेंटल स्टेबिलिटी नहीं है, इसके पास पीस नहीं है, इसके पास सुकून नहीं है। ये कुछ मैनिफेस्ट कर रहा है, एक टावर मैनिफेस्ट कर रहा है ये पर्सन अपनी लाइफ में, ठीक है। जो उसके अंदर है वो सब बाहर आ जाए एक, एक ही झटके में, मतलब कि जो इसने होल्ड कर लिया है ना, वेट में पानी पी लें। आपके पर्सन ने जो अपने अंदर होल्ड करके रख लिया है ना, आपके पर्सन उस चीज़ को निकालना चाहते हैं एक टावर मूवमेंट के जरिए। आपके पर्सन को ऐसा लगता है जैसे ये पर्सन जो है ना, ये पर्सन जो है ना आपसे इतना बोलना चाहता है, इतना बोलना चाहता है जो उसके अंदर भरा हुआ है अब तक। ये आपसे कुछ डिस्कस करना चाह रहा है, ये आपसे बहुत ज़्यादा बात करना चाह रहा है, ये चाह रहा है कि ये आपको अपने अंदर का, अंदर की हर बात बताए, लेकिन इससे हो नहीं रहा। ये इसको एक्सप्रेस करना नहीं आता, इसको कन्फेस करना नहीं आता, या इसको अपने अंदर की तकलीफ या जो भी इसके अंदर चल रहा है इसको बताना नहीं आ रहा, ठीक है। हम्म। ये आपको एडमायर कर रहा है, बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहा है, ये आपके लिए लव फील कर रहा है, आपके लिए लव होल्ड करके बैठा हुआ है। इस पर्सन की लाइफ में बहुत से ऑप्शंस हैं, लेकिन आपके अलावा इस पर्सन को कुछ अच्छा नहीं लग रहा। स्लीपलेस नाइट है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, क्योंकि इसकी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी नहीं है, बैलेंस नहीं है। मूव करना चाह रहा है आपकी तरफ, किसी तरीके का मैसेज या टेक्स्ट करना चाहता है। ये खुद को, अपने आप को आपके साथ कनेक्टेड फील कर रहा है, ये इसको लग रहा है ये आपसे नहीं अलहदा हो सकता, ये आपसे नहीं डिटैच हो सकता, ये आपको, ये इसकी सोच, इसकी थॉट, इसकी चीज़ें आपके, आपके साथ कनेक्टेड हैं, ये चाहकर भी नहीं हो सकता ऐसा। वेट कर रहा है ये, ठीक है, वेटिंग एनर्जी पे है कि आप शायद अपनी तरफ से कोई एक्शन ले लें, आपकी तरफ से कोई मैसेज आ जाए, आप यहाँ पर इस पर्सन को, अ, इस, इस पर्सन से बात कर लें किसी वे में। एम्परर अपने इमोशंस हाइड कर रहा है इस एम्परर एनर्जी के पीछे, बहुत ज़्यादा किंग ऑफ कप्स बना हुआ है, लेकिन आपको दिखा रहा है ये एम्परर है, ठीक है। हम्म, ये ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहा है ये पर्सन, अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर रहा है। डिवाइन इसको बोल रहे हैं अपने आप को बदलो। ये पर्सन बात करना चाहता है, डेथ एंड रीबर्थ, ये communication, back and forth communication आने वाली है आप, आपकी तरफ। ये पर्सन थोड़ा सा जगल कर रहा है, कम्युनिकेशन की जाए तो कैसे की जाए, क्योंकि सैड बहुत हो चुका है, अफसरदा बहुत है, इसको लग रहा है लॉस बहुत कुछ हो चुका है, इसको जो इसका था वो इसको मिल सकता था, इसने क्यों उस चीज़ को समझा नहीं, ठीक है। ये कम्युनिकेशन करना चाह रहा है आपसे।
हम्म ये पर्सन चाह रहा है आप दोनों के बीच एक बैलेंस हो, ठीक है? आप दोनों एक सेलिब्रेशन, ठीक है? कुछ सेलिब्रेट करें एक साथ मिलकर। आप दोनों को एक साथ मिलना चाहिए। अनएक्सप्रेसिव पर्सन है, एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा अपने आप को, अपनी फीलिंग्स को। पहले इसने कुछ भी करा लेकिन इस वक्त ये अपनी फीलिंग्स को आपके साथ सामने नहीं रख पा रहा, आपके ऊपर स्टक है और आपके साथ जैसे इसको ऐसा लग रहा है कि आपने इसको अपनी आदत डाल दी है और अब आप आदत डाल के इसकी ज़िंदगी से आगे बढ़ रहे हैं। आप इसके बारे में सोच नहीं रहे, आप इस आप इसको कहाँ खड़ा करके चले गए, आपको क्यों इस बात को समझ नहीं आ रही। वेट कर रहा है ये आपका, स्ट्रांगली वेट कर रहा है। स्लीपलेस नाइट है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है इसकी लाइफ में इस चीज़ को लेकर। एक्शन लेना चाह रहा है, इस पर्सन का ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, ये ट्रांसफॉर्म हो रहा है। इसका जितना ईगो है ना, जो ईगो एक ईगोस्टिक बिहेवियर है या इसके अंदर जो भी एक रिजिड एनर्जी है, वो ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रही है एक बैलेंस एनर्जी की तरफ मूव करने के लिए, ठीक है। क्यों कनेक्ट करना चाह रहा है इस टाइम ये आपसे? ये आपका EX है जो भी आपकी लाइफ में आ रहा है और ये ऐसा EX है कभी भी एक आप लोग के बीच रिलेशनशिप नहीं रहा, ठीक है, कनेक्शन नहीं रहा, या तो आप लोगों ने एक दूसरे को कन्फेस नहीं करा। ये पर्सन जानता था आप क्रश कर रहे हैं इस पर्सन को, आप इस पर्सन से फ्यूचर सोच रहे हैं, मैरिज सोच रहे हैं, कमिटमेंट सोच रहे हैं, ठीक है। ये कनेक्ट करना चाहता है। वेटिंग एनर्जी भी बहुत है। इसका ईगो एक एक ईगो इसका जो है ना बिल्कुल डिसॉल्व किया जा रहा है, ठीक है। इसके ईगो को ख़त्म करना है डिवाइन ने, क्योंकि ईगो की वजह से ये बहुत सी चीज़ें बर्बाद कर रहा है अपनी लाइफ में, और इसका ईगो को तोड़ तोड़ने के लिए डिवाइन ने आपको भेजा है। आपको पता है, आपने इसके ईगो को हिट किया है, आपने ट्रिगर करा है इसको, इसने आपको ट्रिगर करा है तो आपने भी इसको कमाल का ट्रिगर करा है, ठीक है। क्यों आना चाह रहा है ये अब आपकी लाइफ में? हम्म आपके पार्टनर की लाइफ में बहुत से ऑप्शंस हैं, लेकिन ये किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है। ये एम्परर सिर्फ इस टू ऑफ कप्स को याद कर रहा है जो इस पर्सन की लाइफ से जा चुका है। हार्ट ब्रोकन एनर्जी, क्योंकि ये रिश्ता अब एग्जिस्ट नहीं कर रहा, ठीक है। इसकी ज़िंदगी में बहुत कुछ है, ये कुछ एक्सेप्ट नहीं कर रहा। इस पर्सन को याद है यहाँ पर इसने इम्बैलेंस रखा, ठीक है, इसने बैलेंस नहीं करा। ये चाहता है चीज़ें पास, जो पास्ट था वो पास्ट में ही रह जाए, चीज़ें आपके साथ आगे बढ़ें, ठीक है। डेथ की एनर्जी फिर दोबारा एक रीबर्थ चाहता है। ये अगर आप लोग की कम्युनिकेशन एंड हुई हुई है तो इस कम्युनिकेशन को मैनिफेस्ट कर रहा है, स्ट्रांगली एक मैनिफेस्टेशन चल रही है। ये इमोशनल लॉस में है, ठीक है, इमोशनल लॉस में पास्ट खत्म करके पॉजिटिविटी की तरफ मूव करना चाह रहा है ये पर्सन, हीलिंग कर रहा है ये पर्सन, होप रख रहा है इस रिलेशनशिप पे। आप इस रिलेशनशिप में आपके पर्सन को होप है। ये पर्सन वॉक अवे करके गया था, इस रिश्ते को छोड़कर गया था। आप लोग के बीच जो हुआ वो सेपरेशन होना लाजमी था। ये स्टक है, जा चुका है इस रिश्ते से, हील कर रहा है खुद को, लेकिन ये स्टक है, ये आपसे मूव ऑन नहीं कर सका है, ठीक है, ये आपसे आगे नहीं बढ़ सका है। इसकी इसकी सोचें, इसकी इसके थॉट्स आपके ऊपर ही स्टक हैं, ये आगे नहीं मूव ऑन कर पा रहा।
ये वो लोगों की रीडिंग हो सकती है जिनके रिलेशनशिप में ऐसी सिचुएशन रही है कि आप लोग रिश्ते में रहे, आप लोग की कम्युनिकेशन होती रही, लेकिन कन्फेशन नहीं करा इस पर्सन ने, कन्फेस कुछ नहीं करा अपनी लव को लेकर, अपनी फीलिंग्स को लेकर। बहुत ज़्यादा होल्ड बैक करने वाला पर्सन है, हद से ज़्यादा रिजिड है, कुछ आपको पता ना चल जाए, कुछ सीक्रेटिव एनर्जी, सीक्रेटिव चीज़ें अपने साथ रखता है। इस मतलब कि हर चीज़ आपसे डिस्कस नहीं करना, हर चीज़ आपको बताना नहीं। ये आपके बारे में इस टाइम फ्रेम पे क्या सोच रहा है, इस पर्सन की थिंकिंग क्या है इस टाइम पे आपको लेकर, आपके पार्टनर की थिंकिंग क्या है इस टाइम फ्रेम पे आपको लेकर, पर्सन मेरे व्यूअर को लेकर क्या सोच रहा है इस वक्त। विजडम, भाई इस पर्सन को जो है ना विजडम की वजह से मैंने बताया ना पहले ही कोई क्लैरिटी मिल चुकी है आपको लेकर, बहुत ज़्यादा विजडम गेन हो रहा है। पार्टनरशिप एंड अलायंस, इस रिलेशनशिप को लेकर, इस पार्टनरशिप को लेकर ये पर्सन बहुत ज़्यादा सोच रहा है, ठीक है। इमोशनल लॉस से गुजर रहा है इस पर्सन के लिए, एक इमोशनल लॉस है आपका इसकी लाइफ से जाना, ठीक है। फाइनेंशियली ये पर्सन चीज़ों को बैलेंस कर रहा है अपनी लाइफ में, positive movement forward. Six of swords की एनर्जी मतलब कि पहले भी निकल चुकी है ये। इंट्यूशन, ये पर्सन अपनी इंट्यूशन, अपनी गाइडेंस को सुन रहा है, इंट्यूटिवली गाइडेड है ये पर्सन। पेशेंस, सब्र बहुत है इसमें, पेशेंस बहुत है, हद से ज़्यादा पेशेंस है, सब्र रखता है। ट्रुथ, ट्रुथ को देख रहा है, ठीक है, अपनी लाइफ के ट्रुथ को, कुछ ट्रुथ इसने देख रहा है। डार्कनेस से मूव कर रहा है, कुछ इस पर्सन के अंदर मूव ऑन, मतलब कि कुछ डार्क था इसके, इसके माइंड में, कुछ डार्कनेस थी, नेगेटिविटी थी जो अपनी लाइफ में लेकर चल रहा था। बहुत अथॉरिटिव पर्सन है ये, कंट्रोलिंग पर्सन है जिससे भी आप डील कर रहे हैं। यहाँ पे थर्ड टाइम एम्परर की एनर्जी है। ये पर्सन एक अथॉरिटिव पर्सन है या इस रिश्ते में जो है ना चीज़ों को होल्ड करना चाहता है, ये चार्ज लेना चाहता है, ठीक है, ये इस रिश्ते का चार्ज लेना चाहता है, ये ऐसे नहीं। डेस्टिनी, इस पर्सन को ऐसा लगता है डेस्टिनी चाहती है आप दोनों के बीच एक चीज़ें बेहतर हों, ठीक है। डेस्टिनी, यहाँ पर डेस्टिनी का रोल बहुत, इस पर्सन को ये बात समझ में आ रही है। पेशेंस एंड प्लानिंग, यहाँ पर डेस्टिनी का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। यहाँ पर जो कुछ भी हो रहा है इस टाइम फ्रेम पे, यहाँ पर डेस्टिनी है जो यहाँ पर ये सब कुछ करवा रही है। थर्ड आई चक्र, इस पर्सन का इस रिलेशनशिप को लेकर थर्ड आई चक्र ओपन हो रहा है। ये पर्सन इस रिलेशनशिप को एक इंट्यूटिव, इंट्यूटिवली देख रहा है, ठीक है, इंट्यूटिवली समझ पा रहा है। शेडो साइड, जो इस पर्सन ने जिस तरीके से रिएक्ट करा इस रिलेशनशिप में, जिस तरीके से इसने बिहेव करा, तो इस पर्सन को अपनी शेडो साइड समझ में आई है, कितनी डार्क साइड है इसके अंदर, कितना शेडो, कितना नेगेटिव शेडो डार्कनेस है इसकी लाइफ में, ठीक है। इसने चाहे मतलब कि इसने उस शेडो साइड को भी अपनी फेस करना था, अपने आप को अंडरस्टैंड करना था, ये भी गलत हो सकता है, अपनी गलती को कभी एक्सेप्ट नहीं करता ये पर्सन, ऐसा हो सकता है। आपने बा-, बहुत बार इस पर्सन को समझाने की कोशिश करी, सबसे ज़्यादा मेन रीज़न ये था आपको एक्सेप्ट ना करने का, ये आपसे ट्रिगर बहुत हुआ है, ठीक है। इसको कभी किसी ने ऐसे मिरर नहीं दिखाया।
जैसे आपने दिखाया। ये आपसे ट्रिगर बहुत हुआ है, इसको ट्रिगर बहुत किया गया है आपके आपके साथ कनेक्ट होने से। अगर यहाँ पर आपने बहुत कुछ सीखा है इसके साथ मिलकर, आपसे मिलकर आपने आपने इससे बहुत कुछ लर्निंग करी है, तो इसने भी उतनी ही लर्निंग करी है जितनी आपने करी है। एक ट्रिगर, एक ट्रिगरिंग, मतलब कि आप इसको ट्रिगर कर रहे हैं, ये सामने वाला आपको ट्रिगर कर रहा है। आपको अपने ऊपर काम करना था, इस पर्सन को अपने ऊपर काम करना था, इसको अपने ईगो को ख़त्म करना था। इसकी ईगो की, इसकी जो एक अना की, एक मैं की जंग है ना, वो बहुत बड़ी रही है, ठीक है। इसको उसको ख़त्म करना है कि मैंने, पता है क्या, आधे से ज़्यादा रिश्ता यूँ ख़राब हुआ हुआ है आप लोग का, क्योंकि इसने स्टार्टिंग में जो बात कर दी वो कर दी। अब ये मूव ऑन करके चला गया तो आने में भी टाइम उतना ही लग रहा है, क्योंकि ये इस तरीके का इंसान है कि आप सोच भी नहीं सकते। ये किसी की तरफ मूव नहीं करता, किसी की तरफ एक्शन नहीं देता, क्योंकि मूव ऑन करके गया है, इसने चीज़ों को छोड़ कर गया है, अपने हिसाब से इसने इमोशंस को आपके साइड किया था, क्योंकि इसको एक्सेप्ट ही नहीं करने थे उस टाइम फ्रेम पे। इस रीडिंग को पर रखूँगा। रीडिंग अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। एनर्जी एक्सचेंज के लिए लाइक का बटन दबाना मत भूलें और INSTAGRAM को फॉलो करें। Thank you.